नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके चैनल GANIT&GS में। दोस्तों हम कक्षा छः की गणित लगा रहे हैं, प्रश्नावली संख्या पाँच दशमलव नौ। ठीक है दोस्तों, नौ। देखते हैं दूसरा प्रश्न दोस्तों क्या कह रहा है। निम्न किस आकार के हैं? ये किस आकार के हैं दोस्तों? एक ज्यामिति बॉक्स दोस्तों, एक ज्यामिति बॉक्स है। ज्यामिति बॉक्स कैसा होता है दोस्तों? ज्यामिति बॉक्स कैसा होता है? कुछ कुछ इस तरीके से दोस्तों, इस तरीके से होता है ज्योमेट्री बॉक्स आपका। कैसा है दोस्तों ये? किस प्रकार की आकृति है ये? इस तरीके की आपकी चटकनी लगी रहती है मान लीजिए ज्योमेट्री बॉक्स में। इसको खोलते हैं, ये दोस्तों है घनाभ की आकृति है, घनाभ इसको कहा जाता है, घनाभ, क्यूबॉइड। क्या है इसमें? उसमें दोस्तों एक लंबाई है, एक चौड़ाई है और एक इसकी मोटाई है, ये वाली। ये दोस्तों क्या है इसकी मोटाई या ऊंचाई भी कह सकते हैं आप। ठीक है दोस्तों। फिर कह रहा है ईंट कैसी दिखती है दोस्तों। ईंट आपने दोस्तों देखी होगी, ईंट कुछ इस तरीके से दिखती है, है ना दोस्तों। ईंट कुछ इस तरीके से दिखती है, उस पर यहाँ नाम भी लिखा रहता है, जैसे मान लीजिए रमेश। जिस सांचे में ईंट बनाते हैं मिट्टी से दोस्तों, उस सांचे में ही रमेश लिखा रहता है। फिर ईंट को पहले कच्चा मिट्टी से बनाते हैं, फिर भट्टे में उसको गर्म कर लेते हैं, जिससे वो मजबूत हो जाती है, ईंट मजबूत हो जाती है। इससे ऐसे मिट्टी तो कमजोर रहती है मगर ईंट मजबूत हो जाती है। ये किस प्रकार की आकृति है दोस्तों? मान लीजिए लंबाई है, ये चौड़ाई है और ये उसकी ऊंचाई है या मोटाई, ये वाली। ठीक है दोस्तों, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई। कैसी आकृति है दोस्तों? ये भी घनाभ, ये भी घनाभ वाली आकृति ही तो है, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई। और एक माचिस की डिब्बी दोस्तों कैसे दिखती है? माचिस की डिब्बी भी तो घनाभ ही होती है दोस्तों। माचिस की जो डिब्बी होती है वो भी तो घनाभ आकार की ही होती है, इस तरीके से होती है माचिस की डिब्बी दोस्तों। ये ये वाला हिस्सा बाहर भी आता है और यहाँ पे इस तरीके से माचिस को जलाने के लिए वो ऐसे क्रॉस बने रहते हैं जिस पे रगड़ खा के माचिस जल जाती है। ये भी कैसा है दोस्तों? लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई, ये भी है हमारा घनाभ। ठीक है। और उसके बाद कह रहा है सड़क बनाने का रोलर कैसा है दोस्तों, ये हम देखते हैं। पहले हम देख लेते हैं लड्डू। लड्डू दोस्तों कैसा दिखता है? इस प्रकार, इस प्रकार दिखता है लड्डू। बॉल कैसी दिखती है? बॉल भी दोस्तों दिखती है इस प्रकार। ये क्या, ये कैसी आकृति है दोस्तों? गोला, अंग्रेजी में इसको कहा जाता है स्फेयर।
स्फेयर, ठीक है दोस्तों, ये गोला है। फुटबॉल, कोई भी किसी भी प्रकार की बॉल, संतरा और वाटरमेलन, ये सब कुछ कुछ गो ऐसे स्फेयर दोस्तों गोले के आकार की होती हैं। फिर यहाँ कह रहा है सड़क बनाने वाला रोलर। दोस्तों आपने देखा होगा इस तरीके से जो सड़क बनती है उस पर दोस्तों उस पर एक बड़ा सा ये चलता है, बड़ा सा ऐसे करके चलता है, जिससे सड़क जो है दोस्तों ऊबड़ खाबड़ ना दोस्तों वो सबको मजबूत मजबूती से अंदर दबा दे। तारकोल या फिर जो भी रहता है उसके अंदर मिक्सचर, तारकोल, सीमेंट, इन सब का उसको अच्छे से अंदर दबा दे और फिर कुछ देर में सूखने के बाद वो अच्छी मजबूती पकड़ ले और सालों साल चले। ऐसा नहीं कि एक बारिश के सीजन में पूरा उखड़ जाए। और फिर और दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कैसा दिखता है ये रोलर। ये है दोस्तों हमारा रोलर, ठीक है, ये रोलर है दोस्तों, ये वाला ये वाला हिस्सा जो है वो रोलर है, ये देख रहे हैं, ये पूरा का पूरा कैसा हिस्सा है दोस्तों, ये गोल है और ऐसा पाइप के जैसा है दोस्तों, सिलेंडर जैसा है ये। तो रोलर कैसा होता है दोस्तों, सिलेंडर, सिलेंडर हिंदी में कहा जाता है बेलन, हिंदी में बेलन नाम है दोस्तों, अंग्रेजी में इसको सिलेंडर कहा जाता है। आशा करते हैं आपको मजा आया होगा। धन्यवाद।